ऊर्जा के स्रोतों के अध्ययन के क्रम में आज का बिंदु विश्व में पेट्रोलियम का वितरण और उसकी विशेषताओं पर आज प्रकाश डालेंगे। पेट्रोलियम को काला सोना भी कहा जाता है, क्योंकि यह अपेक्षाकृत अच्छी मात्रा में उपलब्ध है, आसानी से मिलता है और सस्ते में इसका वितरण किया जा सकता है। इसके बहुत से उपयोग भी हैं। हल्के प्रकार के पेट्रोलियम उच्च हाइड्रोजन तथा न्यून कार्बन के कारण हरा रंग लिए होते हैं, जबकि भारी प्रकार के तेल में कार्बन अधिक होने से रंग काला होता है। पेट्रोलियम का निर्माण जै प्राणी जगत के, सागर के प्राणी जगत के अवशेषों के जमा होने से तथा उसके रूपांतरण होने से होता है। ऑक्सीजन रहित दशाओं में जब ऐसा होता है तो बैक्टीरिया इसको वियोजन करके पेट्रोलियम या खनिज तेल जिसे बोलते हैं उसमें बदल देते हैं। कच्चा तेल जो पेट्रोलियम के रूप में प्राप्त होता है, इसके कई श्रेणियां हैं, जैसे पैराफिन बेस का तेल। इस तेल में हल्के हाइड्रोकार्बन तत्व जैसे मीथेन का प्रतिशत अधिक होता है। इससे ज़्यादा मूल्यवान चीज़ें जैसे पेट्रोल, पैराफिन, उच्च श्रेणी के लुब्रिकेंट तेल आदि बनाए जाते हैं। दूसरा श्रेणी है असफाल्ट बेस का तेल। इस प्रकार के तेल में भारी हाइड्रोकार्बन तत्व होते हैं जो ज़्यादा चिपचिपी और कम व्यापारिक महत्व वाले हैं। इसमें एसफाल्ट, बिटुमिन आदि को गिनाया जा सकता है। फिर मिश्रित बेस का तेल भी है, जो मिश्रित बेस का तेल में दोनों उपरोक्त दोनों प्रकार के पेट्रोलियम के से प्राप्त जो है कच्चा तेल है उसके गुण पाए जाते हैं। जैसे नेफ्थलीन का उच्च प्रतिशत इसमें पाया जाता है। ये तेल भारी श्रेणी में ही आते हैं और ईंधन तेल या लुब्रिकेंट्स वगैरह बनाने में काम लिया जाते हैं। तेल चट्टानों में किन किन दशाओं में उपलब्ध होता है?
ऊपर उठी हुई चट्टानें जिसे अपनति बोलते हैं, एंटीक्लाइनल अवस्थिति या एंटीक्लाइनल ट्रैप के रूप में पेट्रोलियम की सर्वाधिक मिलने वाली स्थिति है। तेल प्राय ऊपर मुड़े हुए वलन की श्रृंग या चोटी के भाग में पाया जाता है। गैस सबसे ऊपर होती है, तेल उसके नीचे तथा जल सबसे नीचे रहता है, क्योंकि जल से पेट्रोलियम हल्का होता है तो वो उसमें तैरता है। पेट्रोलियम प्राप्ति की दूसरी स्थिति है भ्रंश जनित अवस्थिति, फॉल्ट ट्रैप। भ्रंशन के कारण जैसे बलुआ पत्थर की तिरछी हुई तेल युक्त शैलों के ऊपर रंध्र रहित शेल की चट्टानें पाई जा सकती हैं। नीचे बलुआ पत्थर है जो पारगम्य होता है, फिर रंध्र रहित शेल की चट्टानें हो सकती हैं जो तेल को बाहर जाने से रोकती हैं। इस स्थिति में तेल पाया जा सकता है। तीसरा है साल्ट प्लग या लवण की डाट के रूप में। कई बार लवणीय शैल की बड़ी राशि ऊपर स्थित चट्टानों की परत के कमजोर क्षेत्र से होकर उभर जाती है एवं तीव्र ढालयुक्त भूमिगत, तीव्र ढाल वाले लेकिन भूमिगत गुंबद का निर्माण कर देती है। ऐसे गुंबद के किनारों पर तेल ट्रैप हो जाता है। ऐसी तीन स्थितियों में पेट्रोलियम पाया जा सकता है। पेट्रोलियम के वर्तमान संसार में काफ़ी उपयोग हैं। परिवहन के साधनों में इसका अधिकतम उपयोग किया जाता है। दूसरा, उद्योगों में ऊर्जा प्राप्त करने के लिए भी यह इसका उपयोग कई बार किया जाता है। हीटिंग के लिए या प्रकाश के लिए, लुब्रिकेंट्स के बनाने के लिए भी इसको काम में लेते हैं। पेट्रोलियम शोधन में बचे हुए भारी अवशिष्ट जैसे एसफाल्ट, बिटुमिन, पिच, तार का प्रयोग सड़क निर्माण, छत आदि में जल के रिसाव के लिए किया जाता है। पेट्रोलियम के वैक्स से मोमबत्ती, पॉलिश आदि, सील आदि बनाए जाते हैं। बेंजोल से परिवहन तेल का विकल्प प्राप्त होने की संभावनाएं हैं। विभिन्न दवाएं भी खनिज तेल से रासायनिक पेट्रो रसायन उद्योग से के रूप में बनाई जाती हैं। बहुत से पेट्रो रसायन औद्योगिक उत्पाद जैसे कृत्रिम वस्त्र, उर्वरक, कीटनाशक, गोंद, विलायक, डिटर्जेंट, विभिन्न प्रकार के प्लास्टिक, कृत्रिम रबड़, स्याही, पेंट वगैरह भी पेट्रोलियम से प्राप्त होते हैं। अनुमानों के अनुसार सऊदी अरब में विश्व के लगभग पाँचवें हिस्से के पेट्रोलियम भंडार हैं। अभी तक जितने ज्ञात भंडार हैं उनमें से कुवैत छोटा सा देश है, लेकिन उसमें तेरह दशमलव आठ प्रतिशत, रूस तथा पुराने सोवियत संघ के टूटे हुए जो देश हैं सी I S के, के रूप में उनमें दस दशमलव आठ प्रतिशत, ईरान में आठ पॉइंट छः प्रतिशत, इराक में साढ़े छः प्रतिशत पेट्रोलियम के भंडार हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में भी पाँच पॉइंट चार दशमलव पाँच दशमलव चार प्रतिशत और लीबिया में चार पॉइंट छः, वेनेजुएला में तीन दशमलव तीन और भारत में बहुत कम जीरो दशमलव चार प्रतिशत ही भंडार है। सबसे बड़े उत्पादक में सऊदी अरब का नाम आता है, तेरह प्रतिशत उत्पादन के करता है। संयुक्त राज्य अमेरिका बारह दशमलव आठ प्रतिशत के साथ काफ़ी दूसरे स्थान पर है। रूस साढ़े बारह प्रतिशत, चीन पाँच, कनाडा चार पॉइंट चार इत्यादि अन्य महत्वपूर्ण उत्पादक हैं। भारत पॉइंट नौ प्रतिशत उत्पादन के साथ विश्व में पच्चीसवां स्थान रखता है, काफ़ी नीचे है। उत्पादन इस इसके वितरण और उत्पादन को देखते हैं तो सब एक पहला इस पर क्षेत्र है जो प्रदेश है दक्षिणी पश्चिमी एशिया। यहाँ विश्व के दो तिहाई तेल भंडार हैं। उपयोग उपयुक्त भौगोलिक दशाएं, विशाल भंडार, आधुनिक उत्पादन की तकनीक, पाइपलाइनों का जाल, विदेशी स्रोतों से पूंजी निवेश और एक या दो विदेशी कंपनियों का एकाधिकार, ये यहाँ तेल के उत्पादन की उपयुक्त दशाएं प्रदान करती हैं। इसलिए विश्व की न्यूनतम लागत का तेल इसी प्रदेश दक्षिणी पश्चिमी एशिया या खाड़ी देशों से प्राप्त होता है। उत्पादन क्षेत्र फारस की खाड़ी के आसपास ही स्थित हैं और महाद्वीपीय मग्न तट तक ये विस्तृत है। थोड़ा बहुत अपवाद है जैसे तुर्की, इजराइल या उत्तरी इराक में जो तेल क्षेत्र हैं वो इसके अपवाद माने जा सकते हैं। दूसरा है सऊदी अरब, इसी प्रदेश का सबसे बड़ा उत्पादक, विश्व के सर्वाधिक तेल भंडार वाला देश। यहाँ मुख्य उत्पादक क्षेत्रों में दहरान सबसे बड़ा है, दम्माम जहाँ सबसे पहले कुआं खोजा खोदा गया, अब अबकाइक, कातिफ, घावर जो विशालतम तेल क्षेत्र है इस देश का, आईनेदार, ये सभी तेल उत्पादन के सऊदी अरब के क्षेत्र हैं। यहाँ अरामको नामक मुख्य कंपनी है तेल उत्पादन करने वाली।
अधिकांश तेल को फारस की खाड़ी के तट पर पाइपों द्वारा लाकर फिर निर्यात कर दिया जाता है। एक छः सोलह सौ किलोमीटर लंबी ट्रांस अरेबिया पाइपलाइन तेल को भूमध्य सागरीय तट पर ले जाती है, सईदा बंदरगाह पर। वहाँ से कच्चा या शोधित तेल यूरोप को भेजा जाता है। इस क्षेत्र का दूसरा महत्वपूर्ण देश है ईरान। यहाँ सर्वाधिक उत्पादक क्षेत्र दक्षिणी पश्चिमी भाग में है, जो फारस की खाड़ी के तटवर्ती क्षेत्र ही हैं। इनमें मस्जिद सुलेमान, नफ्ते शाह, हफ्त केल, लाली, आगाजरी, केरमन शाह आदि तेल उत्पादक क्षेत्र हैं। अब्बादान, केरमन शाह में शोधनशालाएँ हैं। अगला प्रदेश है इराक। हालांकि लगातार युद्ध इत्यादि डिस्टर्बेंस के कारण तेल व्यवस्था प्रभावित है, फिर भी काफ़ी उत्पादन अभी किया जाता है। प्राप्ति के दो क्षेत्र हैं तेल के। उत्तरी क्षेत्र को जिसको किरकुक के आसपास का क्षेत्र किरकुक क्षेत्र कहा जाता है, सबसे बड़ा और पुराना है, जहाँ नफ्त खाना में प्रसिद्ध तेल उत्पादक कूप कूप या कुएं हैं। दूसरा क्षेत्र है दक्षिणी तेल क्षेत्र, जो तट के आसपास है, बसरा के आसपास, जुबैर, रुमाइला, मोसूल पर केंद्रित है। किरकुक और नफ्त खाना के तेल को त्रिपोली लेबनान में है, जो भूमध्य सागरीय तट पर, और बनियास जो सीरिया में है, वहाँ पाइपलाइन से भेजा जाता है। अन्य उत्पादक देश भी हैं, जैसे कुवैत में काफ़ी उत्पादन होता है। विश्व के विशालतम एकल भंडार कुवैत के बर्गन क्षेत्र में मिलते हैं। संयुक्त अरब अमीरात, अबू धाबी क्षेत्र में, कतर में, बहरीन में भी तेल मिलता है। दूसरा उत्पादक क्षेत्र है रूस और पुराना सोवियत संघ के देश, जिन्हें सीआईएस देश बोलते हैं। वोल्गा यूराल क्षेत्र जो है उत्तर में, ये पहला क्षेत्र है रूस या सीआईएस का। उत्तर में श्वेत सागर तथा पेचोरा बेसिन दक्षिण में, पेचोरा बेसिन और श्वेत सागर उत्तर में है, दक्षिण में अम्बा प्रदेश, पूर्व में यूराल प्रदेश और पश्चिम में वोल्गा। इस चतुर्भुज आकार के क्षेत्र में जो मास्को से डेढ़ हज़ार किलोमीटर से ज़्यादा है दूर है, उसके दक्षिण पूर्व की ओर, मास्को से दक्षिण पूर्व की ओर ये तेल का उत्पादक क्षेत्र है। देश का नब्बे प्रतिशत उत्पादन मिलता है। कुछ तेल क्षेत्र हैं जिनमें उफा, पार्म, कुइबिशेव आदि। दूसरा तेल क्षेत्र है, उत्पादक है साइबेरिया। पेट्रोलियम के साथ प्राकृतिक गैस भी काफ़ी मिलती है। मुख्य उत्पादक ओब तथा येनिसी नदी घाटियाँ हैं, लेकिन इनका अभी ज़्यादा उपयोग नहीं किया गया। फिर कॉकेशस प्रदेश है, जिसे बाकू क्षेत्र भी कहते हैं। इस कॉकेशस कॉकेशस प्रदेश में कैस्पियन सागर के पश्चिम में स्थित बाकू क्षेत्र, उत्तर में स्थित ग्रोजनी तथा दक्षिण में स्थित मेकाप क्षेत्र के साथ साथ सागर के महाद्वीपीय मग्न तट, कैस्पियन सागर के महाद्वीपीय मग्न तट पर उत्पादन किया जाता है। अन्य उत्पादक क्षेत्र पश्चिमी तुर्कमेनिस्तान, पश्चिमी मध्यम यू, मध्यवर्ती यूक्रेन, सखालिन द्वीप रूस में है, फरगाना क्षेत्र बुखारा के पास किर्गिजिया आदि हैं। उत्तर अमेरिका में संयुक्त राज्य अमेरिका बड़ा उत्पादक है। यहाँ पहला जो उत्पादक प्रदेश है उसमें मध्यवर्ती क्षेत्र, जो मध्य मध्य भागों में स्थित राज्यों ओक्लाहोमा, कंसास वगैरह है ना, और मध्य व पूर्वी टेक्सास आदि क्षेत्रों में व्याप्त है, जिसे अमेरिका के तेल उद्योग का हृदय क्षेत्र कहते हैं, वो ओक्लाहोमा में केंद्रित है। तेल को दक्षिण में ह्यूस्टन ह्यूस्टन, उत्तर में शिकागो, पश्चिम में लॉस एंजल्स तक पाइपों से भेजते हैं। दूसरा अमेरिका का दूसरा क्षेत्र है मैक्सिको खाड़ी, है ना। मैक्सिको की खाड़ी दक्षिणी भाग में जो है, यह क्षेत्र मुख्यतः दक्षिण और दक्षिणी पूर्वी टेक्सास, दक्षिणी लुइजियाना राज्यों में है और दलदली या लैगून क्षेत्रों में पाया जाता है तेल। कैलिफोर्निया प्रदेश में प्रशांत महासागर के अंदर भी तेल का उत्पादन किया जाता है। लॉन्ग बीच क्षेत्र, सैन जोक्विन घाटी जो मुख्य भूमि पर है, महाद्वीपीय क्षेत्र में है। अलास्का में भी तेल के भंडार हैं कुवैत के जितने, लेकिन ठंडी जलवायु के कारण काफ़ी समस्याएं आती है। देश का सत्रह प्रतिशत उत्पादन होता है। मुख्य उत्पादक क्षेत्र प्रूडहो की खाड़ी है। रॉकी पर्वतीय क्षेत्र में बिखरे हुए रूप में तेल के निक्षेप भी पाए जाते हैं। दूसरा देश है उत्तरी अमेरिका में कनाडा। भंडार काफ़ी है यहाँ और निर्यात भी काफ़ी किया जाता है। तीन चौथाई उत्पादन अकेले अल्बर्टा राज्य से प्राप्त होता है। दूसरा उत्पादक राज्य है जिसे सस्केचेवान राज्य बोला जाता है। एडमंटन, कालगेरी, न्यूफाउंडलैंड आदि प्रसिद्ध उत्पादक क्षेत्र हैं तेल के। मैक्सिको तीसरा, उत्तरी अमेरिका का तीसरा देश जो उत्पादन करता है। हालांकि यहाँ समस्याएं आती हैं, जैसे सागर का लवणीय जल तेल कूपों के एरिया में प्रवेश कर रहा है, जैसे कर, उसके करने से विदेशी कंपनियों पर लगाई गई पहले रोक लगाई गई, उससे राष्ट्रीयकरण आदि से काफ़ी उत्पादन में कमी आई। लेकिन यहाँ टेम्पिको और टक्सपैम के मैदानों में तेल का उत्पादन होता है। दक्षिण अमेरिका के दो महत्वपूर्ण उत्पादक देश हैं वेनेजुएला, मैराकाइबो की खाड़ी है जो यहाँ सर्वप्रथम कुआं खोदा गया था। आधा उत्पादन वेनेजुएला का यहाँ से इस खाड़ी के आसपास से प्राप्त होता है।
मुख्य कारकों में कम गहराई पर तेल मिलना, तेल की उच्च, तेल के कूपों की उच्च संख्या, जहाज़ों द्वारा सरलता से निर्यात करना, पाइपों की उपलब्धता, तटीय क्षेत्र में तेल कूप होना, ये महत्वपूर्ण कारक है। वेनेजुएला का दूसरा तेल क्षेत्र ओरिनोको क्षेत्र घाटी में है और ओरिनोको नदी घाटी जो लानोस घास के मैदानों में है। कोलंबिया दक्षिण अमेरिका का जो दूसरा देश है, इसमें तेल का उत्पादन चार क्षेत्रों में किया जाता है, जैसे मैगडालेना नदी की घाटी, मैराकाइबो झील का दक्षिणी पश्चिमी कोना, निचली व ऊपरी मेगा मैगडालेना नदी घाटी। तो ये चार क्षेत्र हैं। अधिकांश उत्पादन प्रथम दो क्षेत्रों से होता है। तेल क्षेत्रों की कम गहराई, उच्च गुणवत्ता तथा पाइपों से परिवहन यहाँ काफ़ी सहायक कारकों में है। अफ्रीका में भी तेल के क्षेत्र हैं। हालांकि दक्षिण अमेरिका में अर्जेंटीना के पेटागोनिया, दूर दक्षिणी पठारी प्रदेश पेटागोनिया में कोमोडोरो कोमोडोरो रिवादेविया का तेल भी महत्वपूर्ण है। अफ्रीका में एक उत्पादक देश है लीबिया और दूसरा अल्जीरिया भी महत्वपूर्ण है। लीबिया अफ्रीका का सबसे बड़ा उत्पादक है। मुख्य उत्पादक क्षेत्र सिरते की खाड़ी के आसपास स्थित है, जैसे जेल्टन, दहारा, बेदा महत्वपूर्ण उत्पादक क्षेत्र है। कई समस्याएं यहाँ हैं, जैसे कठोर दशाएं, मरुस्थल से जुड़ी हुई कठोर दशाएं, उच्च तापमान इत्यादि। गहराई पर तेल का मिलना और खोज करने पर खर्चा आना। अल्जीरिया इसी का पड़ोसी देश है। यहाँ के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हासी मसूद और एडजिले हैं और काफ़ी वृद्धि भी पिछले दशकों में यहाँ की गई है। नाइजीरिया पश्चिमी अफ्रीका में खाड़ी तट के पास काफ़ी गिन्नी की खाड़ी के पास नाइजीरिया महत्वपूर्ण उत्पादक है। यहाँ का तेल नाइजर नदी के डेल्टाई और सागर भाग में मिलता है, अरब सागर है ना, अंध महासागर क्षेत्र में। अफ्रीका का यह सर्वप्रमुख उत्पादक देश भी है, जो यूरोप अमेरिका को तेल को भेजा जाता है। मिस्र में सिनाई प्रायद्वीप पर गाजा का तेल क्षेत्र से खनिज तेल की प्राप्ति होती है। एशिया में चीन भी उत्पादक देश है, अच्छा खासा उत्पादन करता है, जिसमें सबसे बड़ा उत्पादक पूर्वी और दक्षिणी पूर्वी एशिया का चीन ही है। जटिल भूगर्भिक रचना के कारण तेल के कुएं बिखरे हुए रूप में मिलते हैं। पश्चिमवर्ती सिंकियांग राज्य में करमाई, दुशांजे, काशगर, यांगत्से क्यांग नदी के मध्यवर्ती भाग में जेचवान राज्य का नानचुंग क्षेत्र, शानसी राज्य का फुजेंग, मंचूरिया में ताचिंग, ताइलिंग और फुयू मंचूरिया के क्षेत्र हैं, ये महत्वपूर्ण उत्पादक हैं। फिर यूरोप के देश भी इसका पेट्रोलियम या खनिज तेल का उत्पादन करते हैं। विश्व के 21 प्रतिशत तेल का उपभोग भी करते हैं और 19 प्रतिशत का उत्पादन स्वयं कर लेते हैं। महाद्वीप के तेल भंडार का एक तिहाई रोमानिया में है। ब्रिटेन के पूर्व में स्थित उत्तरी सागर भी मुख्य उत्पादक क्षेत्र है, जहाँ महाद्वीप का 60 प्रतिशत उत्पादन होता है ब्रिटेन और नॉर्वे के द्वारा। भारत में देखें तो भारत में असम राज्य के डिगबोई के पास माकुम, पथरिया, बदरपुर, नाहरकटिया। दूसरा शिवसागर जिले में तेल काफ़ी लंबे समय से असम में प्राप्त होता है। गुजरात का अंकलेश्वर क्षेत्र, खंभात की खाड़ी का तटवर्ती भाग, कलोल आदि में भी तेल के अच्छे भंडार हैं। कृष्णा और गोदावरी नदी के डेल्टा, कावेरी नदी के डेल्टा में नए निक्षेप मिले हैं। मुंबई से दूर अरब सागर में बॉम्बे हाई तेल का एक मुख्य उत्पादक क्षेत्र रहा है। गुजरात के कच्छ क्षेत्र और खंभात की खाड़ी में भी अधिक तेल प्राप्त प्राप्त होने की संभावनाएं हैं। सबसे प्रमुख आयातक देश संयुक्त राज्य अमेरिका है तेल पेट्रोलियम का। अपनी आवश्यकताओं के अतिरिक्त अन्य देशों को निर्यात करने के लिए भी कच्चा तेल का आयात करता है। अन्य महत्वपूर्ण आयातक देशों में Canada, Britain, Germany, France, Netherland, Japan, दक्षिणी भारत, दक्षिणी अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया आदि का नाम लिया जा सकता है। दक्षिणी पश्चिमी एशिया के जो देश हैं, जैसे आपका सऊदी अरब, कुवैत, ईरान, इराक, संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन, यमन, कतर आदि, ये प्रमुख निर्यातक देशों में शामिल हैं। इन देशों की तो पूरी अर्थव्यवस्था निर्यात, पेट्रोलियम निर्यात पर निर्भर है। Indonesia, Venezuela, Colombia, Algeria, Libya, Nigeria अन्य मुख्य तेल निर्यातक देश हैं। अगर विश्व में इसके वितरण को देखते हैं तो कनाडा का ये अल्बर्टा, सस्केचवान राज्यों का क्षेत्र, ये अमेरिका का, संयुक्त राज्य अमेरिका का खाड़ी तटीय क्षेत्र और मध्यवर्ती क्षेत्र, और ये आपका कैलिफोर्निया क्षेत्र और प्रशांत महासागरीय क्षेत्र। वेनेजुएला और कोलंबिया देशों के उत्पादक क्षेत्र। पेरू में भी, बोलीविया में, चिली में भी कुछ तेल मिलता है। साइबेरिया के तेल के भंडार हैं, लेकिन ज़्यादा उपयोग अभी नहीं होने लगा। यूराल पर्वतीय क्षेत्रों के आसपास भी तेल रूस में प्राप्त होता है। चीन के जेचुआन बेसिन में और उत्तरी मध्यवर्ती चीन में तेल का उत्पादन होता है। भारत के असम प्रदेश में और गुजरात, मुंबई के आसपास मुंबई बॉम्बे हाई क्षेत्र। संपूर्ण खाड़ी, फारस की खाड़ी का क्षेत्र जिसमें सऊदी अरब, कुवैत, है ना, संयुक्त अरब अमीरात, ईरान, इराक आ जाते हैं। फिर इसके ठीक ऊपर जो ये वाला, ये है ना, कोकेशस पर्वतीय क्षेत्र है। ये रोमानिया, नाइजीरिया और मिस्र में भी इसका उत्पादन किया जाता है। पेट्रोलियम तरल रूप में प्राप्त होता है, इसलिए इसको पाइपलाइनों से प्राय सस्ते में दूर दूर के क्षेत्रों में भेजा जाता है। जैसे सऊदी अरब में घावर आदि उत्पादक क्षेत्र हैं, कातीफ, घावर घावर, रस तानुरा इत्यादि। तो यहाँ का तेल भूमध्य सागरीय तट पर स्थित है ना बंदरगाहों पर पाइपलाइन से जाता है। इराक का, उत्तरी इराक का तेल क्षेत्र, किरकुक क्षेत्र का तेल बनियास सीरिया में या लेबनान में में पाइपलाइनों के द्वारा ही जाया भेजा जाता है। पाइपलाइनों से इसका जो वितरण है अपेक्षाकृत सस्ता पड़ता है। एक बार पाइपलाइन ने डालने की आवश्यकता पड़ती है ना। ये ये आगाजरी, हफ्तकेल, मस्जिद सुलेमान, ये सब ईरान के उत्पादक क्षेत्र हैं। लाली भी उसी में है, किरकुक इराक में है। कुवैत फारस की खाड़ी के दक्षिण पश्चिम में या पश्चिमी हिस्से में स्थित है और इसी खाड़ी के आसपास ये सारे सऊदी अरब के तेल उत्पादक क्षेत्र हैं।